नमस्कार, स्वागत है आपका MP Tak पर। मैं हूं रवीश पाल सिंह। मध्य प्रदेश में प्रचंड बहुमत के साथ सरकार बनाने के बावजूद भारतीय जनता पार्टी लोकसभा चुनावों को हल्के में नहीं लेना चाहती है और यही वजह है कि दिल्ली में मंगलवार को एक महत्वपूर्ण बैठक के बाद भारतीय जनता पार्टी ने मध्य प्रदेश में भाजपा के बड़े चेहरों को अहम जिम्मेदारियां दे दी है। mp में भारतीय जनता पार्टी ने सात नए क्लस्टर प्रभारी बनाए हैं, जिनके अंतर्गत चार चार लोकसभा सीटों की जिम्मेदारी रहेगी। भोपाल के अलावा जिन जगहों पर ये क्लस्टर बनाए गए हैं उन सभी में चार चार लोकसभा सीटें आती हैं, जबकि भोपाल में पांच लोकसभा सीटों की जिम्मेदारी है। पांच आ, सात जो नए क्लस्टर बनाए गए हैं उसमें जो बैठक हुई थी उसमें मध्य प्रदेश के पूर्व गृह मंत्री Narottam Mishra को अहम जिम्मेदारी दी गई है। Narottam Mishra को ग्वालियर चंबल क्लस्टर का प्रभारी बनाया गया है, यानी इसके अंतर्गत Narottam Mishra के अंतर्गत ग्वालियर और चंबल की जो लोकसभा सीटें हैं वो आएंगी। इसके अलावा प्रहलाद पटेल जो कि मोहन यादव सरकार में मंत्री हैं, उन्हें जबलपुर क्लस्टर की जिम्मेदारी दी गई है। जबलपुर क्लस्टर के अंदर चार लोकसभा सीटें हैं। इसके अलावा अगर देखा जाए तो उप मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश के जगदीश देवड़ा, उन्हें उज्जैन क्लस्टर की जिम्मेदारी दी गई है। मोहन सरकार में ही मंत्री कैलाश विजयवर्गीय को इंदौर क्लस्टर का प्रभारी बनाया गया है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो विश्वास सारंग को भोपाल क्लस्टर की जिम्मेदारी जो दी गई है, जिसके अंतर्गत पांच लोकसभा सीटें आती हैं। जो प्रभारी बनाएगा उसमें अगर आपको बताएं तो राजेंद्र शुक्ल को विंध्य की जिम्मेदारी मिली है, जिसके अंतर्गत रीवा शहडोल संभाग आते हैं। इसमें रीवा, सतना, सीधी ये लोकसभा सीटें शामिल हैं। इसके अलावा भोपाल नर्मदापुरम संभाग की जो क्लस्टर बनाया गया है उसमें विश्वास सारंग को जिम्मेदारी दी गई है। इसमें पांच लोकसभा सीटें हैं, जिसमें होशंगाबाद, बैतूल, विदिशा, भोपाल और राजगढ़ शामिल हैं। कैलाश विजयवर्गीय को इंदौर क्लस्टर का प्रभारी बनाया गया है, जिसके अंतर्गत इंदौर, धार, खरगोन, खंडवा, देवास ये लोकसभा सीटें आएंगी। तो इसके अलावा जगदीश देवड़ा को उज्जैन क्लस्टर का प्रभारी बनाया गया है, जिसमें उज्जैन के साथ साथ रतलाम, मंदसौर ये लोकसभा सीटें शामिल होगी। कुल मिला के देखा जाए तो ये जो क्लस्टर प्रभारी बनाए गए हैं, दरअसल इस इसकी कार्य योजना इस तरीके से रहेगी कि ये सभी जो प्रभारी बनाए गए हैं इनका काम होगा मध्य प्रदेश के लोकसभा चुनावों में कार्यकर्ताओं पर पैनी नजर रखना, रणनीति जो तय की जाएगी उस रणनीति के तहत काम किए जाएंगे और डे टू डे बेसिस पे रिपोर्ट जो है वो बना करके सीधे दिल्ली में आला कमान को भेजी जाएगी। ये बैठक दिल्ली में हुई थी, जिसमें राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा तो शामिल थे ही, लेकिन गृह मंत्री अमित शाह भी इस बैठक में मौजूद थे। और इस बैठक के लिए संगठन के जो तमाम पदाधिकारी हैं मध्य प्रदेश में भाजपा के, वो सभी लोग इस बैठक में मौजूद थे। कल देर शाम तक ये बैठक चलती रही है मंगलवार को, जिसके बाद ये क्लस्टर को जो प्रभार है ये अलग अलग चेहरों को सौंप दिए गए हैं। कुल मिला के कहा जा सकता है कि भारतीय जनता पार्टी, जिसे चुनाव लड़ने की मशीन के तौर पर भी जाना जाता है, वो मध्य प्रदेश जैसे महत्वपूर्ण राज्य को, जहां उनतीस में से अट्ठाईस लोकसभा सीटों पर भाजपा के सांसद हैं, भाजपा चाहती है कि इस बार राम मंदिर निर्माण के साथ ही जो एक भावनात्मक जुड़ाव लोगों का, धर्म के साथ जुड़ाव लोगों का भाजपा के साथ होने वाला है, उसको ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करते हुए 29 की 29 लोकसभा सीटों पर मध्य प्रदेश में भाजपा अपना कब्जा करे, भाजपा की ये कोशिश है। और इसलिए प्रचंड बहुमत के बावजूद भी भारतीय जनता पार्टी अपने प्रदर्शन में कोई कमी न रह जाए, इसके लिए पूरी तरीके से मैदान में उतर चुकी है।